नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं THE INSIDE STORY। तो Hindi पट्टी में एक नई तरह की राजनीति अब होती हुई आपको नजर आएगी, जहां पर गमछा नहीं होगा। अभी गमछा क्यों नहीं होगा, किस लिए नहीं होगा और इस गमछा ना होने से किसको दिक्कतें हो सकती हैं, इस बात की इनसाइड स्टोरी आज जानने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं। संजीव जी, ये गमछे वाली राजनीति क्या है? ये क्या नया शुरू हो गया है कि हम गमछा नहीं लहराएंगे, फहराएंगे, क्या चल रहा है ये?
वैसे तो देखिए, एक सामने से छोटी सी बात है जिसको कि तय किया गया है। आरजेडी की एक बैठक हुई थी, उसमें राष्ट्रीय जनता दल bihar का जो मुख्य विपक्ष है उसके नेता Tejashwi Yadav, और जैसा कि आपने लिखा है अपने हेडलाइन में कि Tejashwi गमछा नहीं लहराएंगे, तो दरअसल Tejashwi Yadav की जो पहचान है वो एक ऐसे नेता के तौर पर है जो आता है राष्ट्रीय जनता दल से, लेकिन उन्होंने अपनी पहचान उस पार्टी के बियॉन्ड नए वोट बैंक में भी बनाई है। आरजेडी एक निश्चित तरह की राजनीति के लिए जानी जाती है, पर Tejashwi Yadav दिल्ली में रहे और जिस तरह के वो राजनीति के पक्षधर रहे, उसमें सबों को साथ लेकर चलने की उनकी जो एक कोशिश है वो भी झलकती है। ऐसा उनके बारे में बोला जाता है, लोगों ने उनको देखा भी है। एमवाई वोट बैंक है उनका, इससे उनको कोई इनकार नहीं है, लेकिन ये भी सच है कि एमवाई से तो काम नहीं चलेगा, क्योंकि एमवाई तब तक तो ठीक था जब तक कि सामने वाला जो था वो विभक्त था, कई ध्रुवों में बटा हुआ था वोट बैंक। लेकिन जब से भारतीय जनता पार्टी का ख़ास तौर पर उद्भव हुआ है तो उन्होंने जिस तरह का एक गोलबंदी किया है अगड़े और पिछड़े जातियों का, तो उसमें गैर यादव, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो चाहे वो bihar हो, भारतीय जनता पार्टी के साथ आए। और अचानक से पाया ये गया कि उत्तर प्रदेश और bihar में जो सरकार बनाने का आंकड़ा है वो 35-36 फीसदी जाकर पहुंच गया। और ऐसे में जिनके पास एमवाई का गठबंधन था वो 27, 28 या मैक्सिमम 30 फीसदी पर जाकर दम तोड़ देता था और विपक्ष में रहना मजबूरी बन गई। तो नए समाज को अगर जोड़ना है तो अपनी राजनीतिक संस्कृति जो है उसको बदलना है। और यहीं से ये बात आती है कि गमछा नहीं लहराएंगे। आपको याद होगा 2024 में इसी साल जब लोकसभा के चुनाव थे तो उस वक्त Tejashwi Yadav एक बस यात्रा पर निकले थे और आपने वो दृश्य देखा होगा जब वो बस के ऊपर चढ़ गए और वहाँ से उन्होंने अंगोछा लहराया और फिर जो है साफा बांधा, bihar में उसे मुरेठा कहते हैं, और उनको देख करके वो जो वहाँ खड़ी जनता थी, पब्लिक थी, वो बड़ी बड़ी उत्साहित हुई और दूर दूर तक जनसैलाब और बड़े खुश हुए सब। उन्होंने भी हरे रंग का वो गमछा या पट्टा जो भी था उसे बांध लिया। बाद में ये विवेचना के स्तर पर आरजेडी के भीतर भी बातचीत हुई, जो मेरी जानकारी है उसमें ये हुआ कि आप जब इस तरह से करेंगे, आप Tejashwi Yadav हैं और आप तो अपनी एक अच्छी छवि के लिए जाने जाते हैं, तो फिर आप अगर करेंगे तो फिर दूसरे समाज के लोग आपकी पार्टी से कैसे जुड़ेंगे? फिर तो एम वाई ही रह जाएंगे आप।
अच्छा, क्यों नहीं जुड़ेंगे? क्यों नहीं जुड़ेंगे? उस गमछे से ऐसा क्या अलगाव दूसरे समाज को?
देखिए, ये अलगाव संस्कृति का है। क्या है कि यादव समुदाय एक दबंग जाति के तौर पर bihar और उत्तर प्रदेश में उसकी पहचान होती है और उनके पास राजनीतिक सत्ता भी है। पिछले दो तीन दशकों की कहानी तो यही कहती है। तो राजनीतिक सत्ता और नंबर्स, पॉपुलेशन भी bihar में तो सबसे ज़्यादा सिंगल कास्ट अगर सबसे ज़्यादा है तो वो bihar में है। उत्तर प्रदेश में भी अच्छी खासी संख्या है, तादाद है और राजनीतिक ताकत भी है। तो इस कारण से उनकी छवि एक ऐसी बन गई जिसमें कि बहुत से उस समाज से दबंग आए और उन्होंने अपने तरीके से सियासत भी किया, सामाजिक जीवन में भी बाहुबली बहुत से इस जाति विशेष से लोग आए। ऐसा नहीं है, बहुत विद्वान भी आए, पढ़े लिखे लोग भी सामने आए, केंद्र में मंत्री भी आए। तो ये हुआ कि एम वाई जो एक गठबंधन है बना हुआ है, जिसमें यादव और मुस्लिम का एक गठबंधन है, तो उससे बाकी के लोग जो है दूर हटने लगे। तो जब तक सत्ता चली Lalu Prasad Yadav की, उसमें केवल एक बार ऐसा था जब उन्हें पूर्ण बहुमत मिला था अपने पूरे कार्यकाल में।
हम्म।
और आप जानते हैं नब्बे से लेकर 2005 तक लालू यादव या राबड़ी देवी की सत्ता रही, तो मात्र एक बार ही उनको पूर्ण बहुमत आया था और बाकी हर बार उन्होंने गठबंधन की सरकार बनाई, कांग्रेस को जोड़ करके या बाकी लोगों को जोड़ करके। तो ये जो वोट का सिलसिला था सत्ताईस अट्ठाईस फीसदी तक जाता था, तीस फीसदी आसपास सरकार बन जाती थी। भारतीय जनता पार्टी ने इस बेंचमार्क को ऊपर उठा दिया।
हम्म।
सवर्णों का एक वोट बैंक उनके पास था पहले से, और उसमें उन्होंने जो नई राजनीति की, उस नई राजनीति में उन्होंने गैर यादव जातियों को bihar और उत्तर प्रदेश में जोड़ लिया। और उसमें अगर आप देखें तो आप पाएंगे कि bihar में Nitish Kumar के तौर पर लवकुश समीकरण को जोड़ा गया और कुर्मी और कोयरी जो जुड़े, तो भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में सत्ता में है। और पिछले पंद्रह सालों में अगर उन इकतीस महीनों को छोड़ दीजिए जिसमें कि Tejashwi Yadav और आरजेडी नीतीश जी के साथ रहे हैं दो बार में, तो भारतीय जनता पार्टी ही रही है।
उत्तर प्रदेश में भी अगर आप देख लें तो केशव प्रसाद मौर्य सरीखे नेताओं के जरिए जो एक बैकवर्ड समाज भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा, उसका नतीजा था कि साल 2017 में इतनी ज़बरदस्त जीत भारतीय जनता पार्टी को मिली। जाहिर है उसमें हिंदुत्व का करिश्मा था, लेकिन नए समाज का जुड़ना भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण था। और इस कारण से आपने देखा केशव प्रसाद मौर्य उप मुख्यमंत्री भी हुए, पार्टी अध्यक्ष तो वो थे ही, और उनका संघर्ष है कि वो मुख्यमंत्री बने क्योंकि उन्हें लगता है कि जीत दरअसल पिछड़े जातियों की वजह से मिली थी। तो ये जो सामाजिक समीकरण नया तैयार हुआ, इसने जो प्रभु वर्ग था दोनों जगहों पर, bihar और उत्तर प्रदेश में, यादव समुदाय और मुस्लिम समुदाय को जोड़ करके बन जाता था, इसको एक गजब की चुनौती दे दी। और bihar की वो चुनौती तो साफ दिखाई पड़ती है, जो Nitish Kumar के तौर पर आप पिछले 15-18 सालों से देख रहे हैं। वो अपने तरीके से चुनते हैं कि मुझे किसको साथ रखना है, और सत्ता का स्वाद अगर पिछले 15 सालों में 31 महीने आरजेडी को मिला है तो वो नीतीश जी की बदौलत मिला है। यानी कि एक समाज और जुड़ेगा, कुशवाहा कुर्मी समाज, तभी आपको मिलता है ये आनंद, वरना जो है आप चातक की तरह आसमान ताक रहे हैं, आपको मिल नहीं रहा है।
तभी बात बन पाएगी। हम्म।
और ऐसे में आरजेडी की तरफ से, और उत्तर प्रदेश में भी देखिए वही स्थिति है कि नए समाज मौर्य और कुशवाहा जुड़े तो एक नया गोलबंदी हुआ, कुर्मी समाज जुड़ा, अनुप्रिया पटेल अपना दल, सब लोग मिले और फिर जाकर के सत्ता भारतीय जनता पार्टी की आई। तो ये जो बैकवर्ड फॉरवर्ड कॉम्बिनेशन बनाया गया भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, इससे चैलेंज फील कर रहे हैं अखिलेश भी और Tejashwi भी। और Tejashwi Yadav ने अब जो नया उन, उनकी सोच सामने आई है उसके तहत होता यही था कि जो दबंग जातियां हैं उससे बाकी की जातियां दूर भागती हैं। एक पारंपरिक रूप से ये चलन है Hindi पट्टी के अंदर। नहीं, नए समाज को जोड़ना है।
हम्म।
अब ये मशवरा काम कर रहा है और नए समाज को जोड़ना अगर है तो अपने आप को सौम्य दिखाना है।
हम्म। तो सिर्फ गमछा ही बदला है या फिर और कुछ भी बदला है?
नहीं नहीं, आप इसको देखिए कि गमछा बदलना तो प्रतीक हो गया।
हम्म।
कोई भी एक्शन होता है तो एक जो सिंबॉलिक जेस्चर होता है, उसका प्रतीकात्मकता जिसके तहत निहित होती है, तो वो है कि गमछा अब वो नहीं लहराएंगे या गमछा लेकर के आरजेडी वाले नहीं चलेंगे हरे रंग का, या फिर वो टोपी पहनेंगे जैसे कि समाजवादी पार्टी के वर्कर्स पहनते हैं लाल रंग की टोपी, वो हरे रंग की टोपी पहनेंगे।
हम्म।
और अगर मैं गलत नहीं नहीं हूँ तो वो टोपी पहने हुए मैंने तेज प्रताप यादव को कई बार देखा भी है, वो टोपी एक है, अक्सर पहनते हैं वो।
हाँ, वो तो अक्सर पहनते हैं। हम्म, हम्म।
तो ये टोपी पहना करेंगे, गमछा अंगोछा नहीं रखेंगे, जो कि प्रतीक बन जाता है कि हम दबंग हैं। तो ये एक अपनी दबंगई वाली छवि हटानी है। देखिए, अपने वोट बैंक के बारे में अब आश्वस्त हैं।
Tejashwi और लालू यादव अब अपने वोट बैंक के बारे में आश्वस्त है, कहीं जा नहीं रहा है।
हम्म।
अब उन्हें नया समाज जोड़ना है। नए समाज में जो आपने प्रश्न किया उस तरफ आते हैं तो उन्होंने किस पर नज़र रखी है?
हम्म।
उन्होंने उसी समाज पर नज़र रखा है, उसी समाज को टारगेट किया है जिसको पाकर, जिसको साथ लेकर के भारतीय जनता पार्टी ने इन दोनों राज्यों में सरकार बनाई। कुशवाहा कुर्मी समाज, कुशवाहा समाज खास तौर पर, कुर्मी समाज bihar में नेता है, लेकिन लवकुश में लव जो है वो कहा जाता है प्रभु श्री राम के दोनों पुत्र, तो कुर्मी समाज लव, कुशवाहा समाज कुश।
हम्म।
तो इस तरह से शासन व्यवस्था में जो असली मलाई है, मुख्यमंत्री का पद है bihar में, वो तो कुर्मी समुदाय के पास गया।
हम्म।
कुर्मी समुदाय की जो आबादी है वो तीन फीसदी से कम है। कुशवाहा समुदाय की जो आबादी है वो छः फीसदी के आसपास है। दोनों मिला के करीब नौ फीसदी के आसपास की आबादी जो बनती है, और ये अपने आप में एक ऐसी आबादी है जिसके नेता Nitish Kumar कहलाते हैं। इसी के ऊपर लोकसभा चुनाव में लालू यादव ने टारगेट किया और उन्होंने कई जगहों पर कुशवाहा समाज के नुमाइंदों को टिकट दिया, स्पष्ट करते हुए कि ये जो लड़ाई है, इस लड़ाई में कुशवाहा समाज अपना वोट बैंक लेकर के आएगा उम्मीदवार, और मेरा माई जो है उसके साथ जुड़ जाएगा, एम वाई जो है वो एम वाई के हो जाएगा, यानी कि माइक हो जाएगा, माई माइक में तब्दील हो गया।
हम्म। माइक हो जाएगा। <laughs>
और इसका असर भी हुआ। आप देखिए कि औरंगाबाद की सीट वहाँ से दशकों से राजपूत समाज के लोग जीतते आ रहे थे और चित्तौड़गढ़ कहा जाता था bihar का औरंगाबाद। औरंगाबाद एक महाराष्ट्र में भी है, bihar का औरंगाबाद वो आप उत्तर प्रदेश से सटा हुआ इलाका। और आप ये समझ लें कि वहाँ पर इस बार कुशवाहा समाज के एक उम्मीदवार को आरजेडी ने टिकट दिया और उन्होंने हरा दिया राजपूत समाज के उन नेता को जिनका नाम सुशील सिंह है, और कई बार से चुने जा रहे थे, वो उनके पिता भी वहाँ से चुने गए थे और लगातार वो क्षत्रिय समाज के लोगों के पास ही जाती रही थी, हरा दिया वहाँ पर। इतना ही नहीं, बड़ा तगड़ा एक कॉम्बिनेशन गढ़ा जैसे ही माइक का लालू यादव ने, तो आ, और भी कई कॉन्स्टिट्यूएंसीज जैसे नवादा, जैसे आ, मुंगेर, कई जगहों पर देखा यह गया कि बहुत ज़बरदस्त टक्कर और यादव समाज को एक चिंगारी दिखाई पड़ी कि अगर हम जैसे मुस्लिम समाज हमारे साथ बिना शर्तों के है, अगर यादव समाज के साथ कुशवाहा समाज भी जुड़ जाता है तो बड़ा एक सीधा समीकरण बन जाएगा।
हम्म। हम्म।
और ये सीधा समीकरण ये बात बताने के लिए काफ़ी होगा कि जीत इन तीनों जातियों को जोड़कर हो जाएगी। आप देखिए कि ये समाज छः परसेंट के आसपास है तो सीधे तीस से छत्तीस परसेंट चले जाते हैं और जीत वहीं पर तो है।
हम्म। तो जो Nitish Kumar का वोट बैंक है वो भी अपने साथ आ जाए तो इससे तो Nitish Kumar को सीधे सीधे दिक्कत होगी। तो Nitish Kumar क्या इसको लेकर कोई स्टेप लेंगे या फिर उनके लिए कोई खतरा है इस चीज़ से कि क्योंकि Nitish Kumar का वोट बैंक भी कहा जाता है वो बड़ा स्थिर है, वो उनके साथ रहता है, वो जिधर भी चले जाए।
आज पाँच सितंबर है और पाँच सितंबर में दो चीज़ें आज हमने नोटिस की।
हम्म।
आज कुशवाहा समाज के बड़े नेता कहे जाते हैं उपेंद्र कुशवाहा।
हम्म।
केंद्र में अगर मुझे लगता है कुशवाहा समाज से कोई मंत्री हुए पहली दफ़ा तो उपेंद्र कुशवाहा ही हुए। जनरली भी लोग उन्हीं को कुशवाहा समाज के एक बड़े नेता के तौर पर देखते हैं। उन्होंने आज शपथ लिया है, सांसद बने हैं राज्यसभा से। हालांकि दो साल वाला ही उनको मिला, लेकिन वो चुनाव हार गए थे, आपको याद होगा। और शुरुआती नेताओं में जिसको कि एनडीए ने, भारतीय जनता पार्टी ने ख़ास तौर पर यहाँ भेजा है दिल्ली चुन करके, तो आप ये समझिए कि कुशवाहा समाज की क्या अहमियत है।
हम्म।
उनको राज्यसभा का सदस्य बनाया।
इलेक्शन हारने के बाद।
इलेक्शन हारने के तीन महीने के भीतर, तीन चार महीने के भीतर उन्होंने शपथ लिया है पाँच सितंबर को, टीचर्स डे के दिन।
हम्म। हम्म।
पर ये दिन जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, क्योंकि कुशवाहा समाज के एक बड़े नेता हुए थे bihar और उत्तर प्रदेश में।
हम्म।
जो कुशवाहा समाज है उनका नाम लेता है, और वो थे जगदेव प्रसाद। आज उनके शहादत का दिन है। कहा यही जाता है कि साल उन्नीस सौ चौहत्तर में, संभवतः अगर मैं गलत नहीं हूं तो पुलिस की गोली से उनकी मौत हो गई थी जब वो एजिटेशन लीड कर रहे थे। बहुत चंद दिनों के लिए या कुछ समय के लिए वो bihar में उप मुख्यमंत्री भी बने थे उन्नीस सौ अड़सठ में, जब राम मनोहर लोहिया के कॉल पर एक जातीय गठबंधन बना जिसमें कि केवल पिछड़ों का दल बना, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी नाम उसका पड़ा था।
हम्म।
उन्नीस सौ अड़सठ में उसने सरकार बनाया था, bihar में भी, उत्तर प्रदेश में भी। और जो नारा था उनका वो था संसोपा, यानी कि संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी।
हम्म।
सबके शुरुआती अक्षरों को लेकर संसोपा बना।
हम्म।
तो संसोपा ने बांधी गांठ, पिछड़ा पाए सौ में साठ।
अच्छा।
उन्होंने नारा दिया था कि अब ये आरक्षण का उन्होंने एक रूप दिया था उस दौर में सिक्सटी फोर्टी का।
सिक्सटी फोर्टी।
और ये देखिए कि वो राम मनोहर लोहिया उनसे प्रभावित थे, जगदेव प्रसाद। कर्पूरी ठाकुर की सरकार थी, उसमें उस दौर में आप याद करें वो मंडल कमीशन आया और वो कर्पूरी ठाकुर भी खुद जो है वो उसी से प्रभावित थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने आरक्षण को जो है उसी तरह से bihar में तय कर दिया था। bihar में आरक्षण कोई मंडल कमीशन से आया है ऐसा नहीं है, उन्होंने कर्पूरी ठाकुर ने अपने दौर में किया था। और वो आरक्षण जो उन्होंने किया था उसने सवर्णों को भी, उन्होंने गरीब सवर्णों को भी आरक्षण दिया था, ओबीसी को भी आरक्षण उन्होंने दिया था। छब्बीस फीसदी आरक्षण उन्होंने इस साढ़े बाईस फीसदी जो कि अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण है उससे इतर उन्होंने छब्बीस फीसदी आरक्षण दिया था, जिसमें कि उन्होंने तीन फीसदी महिलाओं के लिए, तीन फीसदी अगड़ों के लिए जो गरीब हैं, और बीस फीसदी ओबीसी के लिए तभी आरक्षण उन्होंने दे दिया था सत्तर के दशक में जब वो चीफ मिनिस्टर बने थे। तो ये समझिए कि लोहिया, जगदेव प्रसाद, कर्पूरी ठाकुर का वो दौर, और उस दौर में जो आधार बनाया गया पिछड़े पिछड़ों के सशक्तिकरण का, उसमें एक ट्विस्ट आया मंडल के बाद, और देखा ये गया कि जो सशक्तिकरण हुआ ओबीसी का, उसमें लायन शेयर जिसको कहा जाता है, सबसे बड़ा भाग, जो केक का सबसे बड़ा भाग था, वो यादव समाज को मिल गया। और उत्तर प्रदेश में भी और bihar में भी आपने देखा लालू यादव और मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री बने और लंबे समय तक के लिए बने, और उन पर राज, उनकी राजनीति की छाप ऐसी है कि या तो वो सत्ता में है या विपक्ष में है, उनके आगे कोई नहीं बढ़ पाया। कुशवाहा समाज कुश, और ये बढ़ती जा रही है,
और वो आगे बढ़ती जा रही है। अब देखिए वहाँ Tejashwi है, यहाँ अखिलेश है।
यहाँ अखिलेश आ गए। कुशवाहा समाज के भीतर इस बात को लेकर के एक मलाल है, उनके अंदर ये है कि उस वक्त भी उस वक्त भी लालू जी को आगे बढ़ाने में कुशवाहा समाज के नेताओं का अपना एक रोल था, उनकी भूमिका थी। उस वक्त भी शकुनी चौधरी थे, जो अभी Samrat Choudhary हैं, इनके फादर Samrat Choudhary भी कुशवाहा समाज से आते हैं, उन्होंने लालू यादव का नाम लेकर उनको आगे बढ़ाया था। उस वक्त नागमणि थे, नागमणि जो कि जगदेव प्रसाद के पुत्र हैं, आज उनको कोई जानता भी नहीं है। उस वक्त वो भी थे, उन्होंने भी लालू यादव का नाम लिया था, लेकिन यादव समाज भूल गया और अपने सत्ता में, एमओआई के सत्ता में वो चूर होता चला गया। जबकि हकीकत तो ये है कि 1934 में ही देश में Hindi पट्टी में त्रिवेणी समिति बनी थी 1934 में, जिसमें कि यादव, कोयरी और कुर्मी, यानी कि यादव और लवकुश मिलकर के इन्होंने कहा था कि ये ओबीसी जो समुदाय है इसी के पास असली ताकत है, वोट बैंक है। तो ये कोयरी और कुर्मी खत्म हो गए और यादवों ने पूरा सत्ता जो है Hindi पट्टी में ले लिया। अब ये रियलाइजेशन के बाद आपने पाया कि वो विरोध अंदर अंदर जो था उसको टैप किया भारतीय जनता पार्टी ने, और bihar में आपने देखा Nitish Kumar मुख्यमंत्री बने। ये नाराजगी के बाद का असर आप देख रहे हैं कि लालू यादव की सत्ता किसके कौ, कौन रिप्लेस करता है, वही कुर्मी और कोयरी समाज से आना आने वाला व्यक्ति जो जगदीप जगदेव प्रसाद जिनको मानते थे।
नीतीश।
और यहाँ फिर भी आपने देखा कि कैसे कोयरी और कुर्मी समाज ने ही मिलकर के भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई।
हम्म।
अब अब यादव समाज में ये जागृति आ रही है कि हमें नए समाज को जोड़ना है, तो उन्होंने उस समाज को ही जोड़ने की कोशिश की है जो चैलेंजर बन सकता है या बन गया है। लेकिन यहाँ कोयरी और कुर्मी bihar में जो है एक अभी माने जाते हैं। लालू यादव ने उन्हें अलग करके कुशवाहा समाज को अपनी तरफ करने की कोशिश की। वो जानते हैं कुर्मी समाज तो आएगा नहीं, उनके अपने मुख्यमंत्री हैं, तो उस समाज को जो अभी तक लव कुश की तरह जाना जाता है, कुश को अपनी तरफ करने के लिए आज उन्होंने बहुत बड़ा कार्यक्रम किया पटना के आरजेडी दफ्तर में, और पटना के आरजेडी दफ्तर में जगदेव प्रसाद जिंदाबाद के नारे लगे और मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा बार नहीं लगे होंगे। ये कुछ ऐसा वाक़या है जो मैं बहुत ज़्यादा मैंने होते देखा नहीं है, लेकिन ये हुआ उस कार्यक्रम में कोयरी समाज के साथ आरक्षण को बचाना है, इस तरह के नारे दिए गए। और आप देख रहे हैं कि कुछ वैसी ही बात उत्तर प्रदेश में भी दिखाई पड़ती है कि अखिलेश यादव से टक्कर के लिए बहुधा आगे आ जाते हैं केशव प्रसाद मौर्य। तो ये जो राजनीति है, ये नई राजनीति, बैकवर्ड पॉलिटिक्स में बदलाव जो आ रहा है और गैर यादव जातियां भी अपने अधिकार के लिए जो आगे बढ़ रही हैं। आज चूंकि हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं जगदेव बाबू के पचासवें शहादत दिवस पर, पचासवें शहादत दिवस पर, तो बड़ा ये प्रासंगिक हो जाता है कि नए समाज को जोड़ेंगे और यादव की जो पहचान हो गई थी दबंगों वाली वो ख़त्म करेंगे ताकि नए समाज हमसे जुड़ पाए। नहीं लहराएंगे हम अंगोछा, ताकि अगले जो 8-10% वोट की ज़रूरत है वो मिले और तभी जाकर के हमें विधानसभा में सक्सेस मिलेगी।
अब देखिए वो गमछा या अंगोछा नहीं लहराने से कितना असर पड़ता है, ये देखना दिलचस्प रहेगा। Lalu Prasad Yadav अभी इलाज के लिए बाहर गए हुए थे और वहां से आए हैं, तो ये बड़ा बदलाव अब आरजेडी की तरफ से देखने को मिलने वाला है। इससे क्या असर पड़ेगा, आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।